जास पंजाबी देखरे सारे दर्शकांदा जी आएनू मैं हाँ तोड़े नाल हरकीरत सेंग अलु वालिया जास पंजाबी दर्शकांदा जी आएनू मैं हाँ तोड़े नाल हर्मन प्यारा शो अर्जदा मुद्दा नौर्थ अमेरिका देविच वजदे सारे विवर्स नो मेरी तरफ मों प्यार बरी सत्रीयकाल दोस्तों इस प्रोग्राम देविच कोशिश कर देए आसी कि उना मसलियां देवते गल कर सकीए जो कि इंटरनेशनल प्लाटफॉर्म देवते गंबीर विशे बने हुएं चाहे वो विशा नेशनल पर दरते होवे चाहे वो विशा इंटरनेशनल पर दरते होवे कोशिश रहे दिय कि उना मुतलग तो आदेणाल विचार वटानदरा कीता जा सके और तुसी भी अपने जेडेफ़ीड़े फीड़बैक है वैल्यूबल कमेंट्स है इस मुतलग जिना ने सियासी गल्यारें देविच् – प्रिंट मीडिया देविच – एलेक्टरोनिक मीडिया देविच और इंटरनेशनल प्लेशनल प्लाटफ़ार्म देविच पॉलिक डूमेन देविच एक डालॉग जड़ा ओ बणिया होया जेकर मैं गल करां पिछले कई महीनेया तो पिछले कई हफतेया तो अगर कोई सुर्खी बणी है ते ओ बणी है जी पंजाब रफरेंडम 2020 और आज दा मुद्धा वी असी इसे करके रखेया लंडन डेक्लरेशन कल हो चुके है लंडन डेक्लरेशन दे विच असी देख्या सीगा कोशिश सीगी सारे अजन्सियां दी चायो पार्थ दी अजन्सी होन चायो यूके दे विच अजन्सियां होन ते किते न किते पार्थ अजन्सी ने पार्थ सरकार ने यूके गवर्मेंट नू किहा सीगा तिन वारी उनने लेटर लिख्या कि तुसी इस रफ्रेंडम 2020 दा जड़ा लंडन दा ऐलान नाम है डेक्लरेशन है एनू रोको लेकिन एंड अफ दे लंडन दे विच ए रफ्रेंडम हुंदा है डेक्लरेशन हुंदा है एलान नाम हुंदा है रफ्रेंडम की है आखिरकार रफ्रेंडम दी शब्दावली की दसदी है गुगल डिक्शनी दे विच अगर रफ्रेंडम नू उसी खुजी है ता ओदा की मकसद है जा ओदा की मतलब है आखिरकार इस रफ्रेंडम दे विच कौ हिस्सा बन सकदा है और आल ओवर इंटरनेशनल प्लैडफोर्म दे खालिस्तान नू लाके जडिया मुवमेंट आप मुवमेंट आसी पहले वेखियां सी गिया उस मुवमेंट दे विच हुन नवी जडिया गल सुनननू मेल रही है ओ मेल रही है जी रफरेंडम 2020 ते कहा जा र दुचित्ती बनी हुई है अज इसे रुलाके आसी करना चौने या तो अडेनाल आजदा मुद्दा कि आखिरकार कोन पाग ला सकता है कोन पाग नहीं ला सकता ऐस सवाल जेड़े ने जहंद विच बने हुए ने जेकर मैं गल करना स्यासी प्रतिकरम दी ता स्यासी प्रतिक या सामने आई या सी किया यूके अबैसी दा किरा आफ भी किता गया सी का कहीं वक्वक संस्थावाँ वलो पार्थ दे अंदर दिल्ली दे अंदर ते की कुछ प्रतिकरम पहला आए सी के पहला ओ वेख लेने या उस तो बाद आफ्टर एफेक्ट लेंडन डेक्लरेशन अला जो मैंने चीज बताई आपको कि यह सेपरेटिस्ट अक्टिविटी है वो कवर हो गया इसमें जो हमने कहा कि यह प्रोमोट करेगा वॉयलेंस को प्रोगेट करेगा वो भी कवर हो गया तो जितना स्ट्रॉंगली हो सकता था हमने इस मैटर को टेक अप किया यूके के साथ औ और उनके साथ रिपीटेटली हमने यह कहा है कि यह जो हो रहा है यह एक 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 अक्टिविटी है जो हमारे हित में नहीं है यूके गॉर्मेंट को ऐसे लोगों पे बैन लगाना चाहिए और यह जो टेरिस्ट है यह हमें इंडिया को वापत सोपने चाहिए यह हमारा शंगर्च है यह चलता रहेगा इसको हम छोड़ेंगे नहीं जितनी दे तक यूके गॉर्मेंट टेरिस्टों को हमारे हवाले नहीं करता यह टोटल रिफरेंडम और उनका एक ड्रामा है एक चुटकला है पर हम उनको यह बताना ना चाहते हैं कि हिंदोस्तान के लोग है एक ही रहेंगे इनके पीछे आईयसाई है यह मुखटे हैं पीछे पाकिस्तान आईयसाई मेरे ख्याल के कि आईयसाई बंदे ने और और क्लियर भी हो गया जड़ा पाडल यह थे आवी गया इंटरनेट ते भी आ गया कि उनना ने कहा कि ओप्रेशन एक्स्टे साथा जड़ा पंजाब से चल रहे हैं रहे हैं रिफरेंडम ट्विट्विट्विट्विट्विट् ते की गुरु साब केंड़े के जड़ी ओनारे सेखों होंगी ओ जड़ी पोनी टेल करके गुतां करके फिर ने कि मैरे ख्याल थी कि पाकिस्तान दी बार लिए कंट्री दी यह इनों कोई भी एक्सेप्टन नी करता जियो खालस्टान चोंदे ने यह सची चोंदे ने ते मा होर दे विचे जड़ा माराज अरंजी सेंग दात किला उते साब तो पहलों खालस्तान दा चंडा चड़ोन पशावर तो लागे तुरे ओन पेर आगी कोई होज सेख गल सेखोंदे देखो एथे तां आता सारे खड़ेने लोग एथे हैं मुद्द ही है नी इना दे मसले की ते पंजाब बीजेपी दा इस मुटल्लड की कुछ कहना ओं भी तो पनो सुना देनि पंजाब दे महोल नूँ खराब करन दी कोशिश किती जारी है जिननों कदी असी होन नी दे आने और मेरी पंजाब दी जनता दे अपने साथियां गे नौजवाने दे अपील है के 2020 देश्वरोदी देश्दी एकता खंडता दे खिलाब पंजाबी अधर पंजाबी पाइचार दे खिलाब आई असाई नी साजीश है स्वाल से एक की पूछा ते होन असी तो अनों दिखा देने है स्यासी प्रतिकरम लंडन एलान में तो बात केड़े-केड़े सामने आए कैप्टेन अमरंदर सिंग ते उन्हाने की कुछ किया कि लंडन दे विचे एसफजे दी रैली नो हुंगारा ना मिलन कारण इसे द्ध हो गया है कि पारतो बाहर वी राइशुमारी 2020 दे संबांद विचे हेटले पदरते इसनों कोई समर्थन हासल नहीं होया उन्हा क्या कि सक्सफ़र जस्टिस फोट पाउ ततांदा ग्रोप है आते तत पारत नो वंडन लेई पाकिस्तान दी एजनसी आयसाई दे हाथा चे खेड रहने उन्हा क्या कि इना लोकानों आपने नापाक एराद्यां विचे मू दिखानी पही है ति अग्गे भी एससे तरह असफल हुन दे रहेंगे कैबिनेट मंत्री ओपी सोनी ने रेफरेंड़म 2020 ले दिती चारी शैनु गला दस्या ता उदर बीजेपी ने भी रेफरेंड़म दावरोध किता है भारतिये जनता पार्टी दी आइडियोलोजी स्कष्ट है भारतिये जनता पार्टी किसे भी राष्ट्रवरोधी ताकत दा समर्थन नी कर दी जिडिके देश दी अखंडता देश दी एकता दे उते परहार करे असी पहले दिन ही क्या सिगा कि एग रेफरेंड़म है असी विरोध करने है और इदा ही विरोध नी कर दे चाहे ओ अफजल हम शर्मिंदा है तेरे कातिल जिंदा है और ते राहुल गांदी जी जाके उना दी पिट थपतवा सकते ने केजरी वाल जी थपतवा सकते ने भारतिये जंता पार्टी दा क्लियर स्टेंड है कोई भी राष्ट्रवर्दी विरोधी चाहे कोई भी होए अपना होए बिगाना होए उदे ते एक कड़ा दंड मिलना चाहिदार कुनों दी कारवाई होने चाहिदी है जिड़े लोका ने हिंदोस्तान दी एकता वास्ते हो थे चंडा बरदार बनके कीता मैं उन्हादा भी अप्रिशेट करता है क्योंकि पार्ट तोरन वास्ते नहीं जोडन वास्ते असी सारे का तुसी वेखिया है वकवक स्यासी प्रतिकरम जेड़े ने इस मुतलक आनिया शुरू हुई है और सिख फोर जस्टेस दे जेड़े हिमाईती ने उन्हानने कहा कि जेड़े यसी सोची सीगी उस तो जादा सानों हुंगारा मिलेया है गा ते वकवक जेड़े अपनी प्रतिकरिया है गी है वकवक संस्थामा वलनों जमाता वलनों ओ इस रफरेंडम 2020 अलाना में तो बाद और उस तो पहला सुर्खिया बढ़िया सी गिया और तुसी वी कल वेख्या होना है सोचल मेडिया दे होते जेड़ी कई वकवक वीडियोज वेखन नों मिली इस लाना में नों लेके ते जेड़ी हुन इंटरनेशनल पद्दर ते रफरेंडम 2020 ते जेड़ी गूंज हुन सुनाई दे रही है आखिरकार हो है कि अज तुसी खुद आप तैय करोंगे ऐ मुदा अज तो हडे हे लिए रख्या गया है असीवी एनलेसिस करांगे और तुसीवी एनलेसिस करांगे इस मुतलक तो अडे की विचार ने लवांगे तो अडे फीडबैक्स तो अडे सुजाव्स इस ब्रेक तो उस पार